नमस्कार दर्शकों यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मैंने एक श्रृंखला शुरू कर रखी है, जिसमें मैं बताऊँगी कि किस राशि का जातक कैसा होता है। आज उसी श्रृंखला के क्रम में राशि है धनु राशि। धनु राशि एक अग्नि तत्व राशि है और साथ ही एक स्वभाव राशि है। धनु राशि का स्वामी जो है, वो है है गुरु। आप जानते हैं दर्शकों, गुरु एक शुभ ग्रह है तो नेचुरली जिस जातक की राशि का स्वामी ऐसा गुरु जैसा शुभ ग्रह होगा तो वो जातक के जो नेचर और व्यवहार है, वो भी काफ़ी अच्छा होने की स्थिति बनती है। यही कारण है कि जो धनु राशि के जातक हैं, बड़े खुशमिजाज प्रवृत्ति के होते हैं, किसी से मिलेंगे, बड़े खुश होकर मिलेंगे, बहुत अच्छे वेल मैनर्ड ढंग से बात करेंगे, हमेशा यानी उनके कभी किसी चीज़ से चिढ़ने की आदत नहीं होती, बड़ा उदार हृदय होते हैं, जो भी मिलता है उसका खुलेआम वेलकम करते हैं, सब लोगों से मिलना जुलना, इसके कारण इनके दोस्त भी काफ़ी अच्छी संख्या में होते हैं और धनी राशि वालों के जो है कॉन्टैक्ट्स भी अच्छे बनते हैं क्योंकि ये रिलेशनशिप बनाने में विचार करते हैं। और अभी अभी इनके संग ऐसा होता है कि अचानक ये कभी किसी से कोई नाराज़ हो गए तो थोड़ी देर के लिए गुस्सा तो इन्हें आएगा क्योंकि अग्नि तत्व राशि है, पर गुस्सा आने के बाद भी वो मन में कोई अंदर कोई कलह या कोई गांठ नहीं बांधते कि यार इसने मेरे संग ऐसा कर दिया, इसने मेरे संग ऐसा कर दिया, नहीं, वो उस बात को मन से भुला देते हैं और सामने वाले को माफ़ कर देते हैं। ये इनकी बहुत बड़ी क्वालिटी है। इसी कारण अगर धनु राशि वाला आपका बॉस होता है तो वो आपके लिए आपकी हर तरीके से आपके हितों की रक्षा करेगा, आपको सही समय पे सही गाइडेंस देगा। साथ ही धनु राशि के कर्मचारी अगर आपके ऑफिस में हैं तो घर तो ऑफिस का सारा काम बड़े आगे बढ़ के करेंगे, सब लोगों से मिलजुल कर रहेंगे, खुश मिजाज माहौल आपके ऑफिस का रहेगा। ये धनु राशि वालों की विशेषता है। साथ ही धनु राशि वालों की इतनी पॉजिटिविटी होने के बाद भी एक दो ऐसी बातें हैं जो उनको थोड़ा सा अलग करती हैं। वो बात है एक तो इनकी स्पष्ट वक्ता, अगर इनको कोई बात बुरी लग जाए तो ये स्पष्ट तौर पे कह देंगे कि ये बात तो ऐसे होनी चाहिए थी, ऐसे नहीं होगी, जिसके कारण दिखता है कि इनके अंदर कितना उत्साह और उमंग है और कितनी पॉजिटिव सोच है। और स्पष्ट वक्ता होने के साथ ही ये न्याय पसंद बहुत है। ये न्याय पसंद इस हिसाब से है कि इनको अन्याय पसंद नहीं है, ये किसी के साथ अन्याय होता नहीं देख सकते, न्याय पसंद है। शायद इसलिए यही रीजन है कि धनु राशि वाले लोग अगर वकील वकील बन जाते हैं, जज की राह में चले जाते हैं तो काफ़ी सक्सेसफुल होते हैं। साथ ही क्योंकि इनकी अग्नि तत्व राशि है और धनु राशि, धनु राशि को अगर हम ध्यान से देखें तो धनु से धुन भी बनती है, तो ये एक तरीके से धुनी प्रवृत्ति के लोग होते हैं। अगर इनके दिमाग में कोई बात आ जाए कि मुझे काम ऐसे करना है तो ये उसको करते हैं और उसके लिए काफ़ी हद तक परिश्रम भी करते हैं और इनका स्टेमिना भी काफ़ी अच्छा होता है। हेल्थ इनके ओवरऑल काफ़ी अच्छी होती है क्योंकि अग्नि तत्व राशि होने के कारण काफ़ी बोल्ड होते हैं और इनिशिएटिव भी लेने में आसानी रहती है इनको। और कुछ एक खिलाड़ी बॉडी इनकी इस तरीके से होती है कि आपको एथलीट लगेंगे, यानी खिलाड़ी। इसलिए जो धनु राशि के खिलाड़ी होते हैं कि धनु से अपन धनुषबाण का विचार करते हैं, इसलिए इनके जो निशाने हैं वो बड़े पक्के होते हैं। अगर इन्होंने एक टारगेट बना लिया कि मुझे तो इस जगह पर यहाँ पहुँचना है और कैसे पहुँचना है, तो उस निशाने को ले सिद्धि कर लेंगे। बिल्कुल अर्जुन की तरह इनकी एक आंख रहती है, उस तरीके से धनु राशि वाले होते हैं। इनको बस यही दिखाई देता है कि मुझे उस काम को करना है, यानी ओवरऑल काफ़ी महत्वाकांक्षी प्रवृत्ति के जातक होते हैं, पर उस महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए निरंतर मेहनत भी करते हैं और मेहनत करने के साथ साथ ही किसी को नाराज भी नहीं करते, बिल्कुल सब लोगों को वेलकम करते हैं और सबके साथ मिलके एक ग्रुप बना के चलते हैं।
इसलिए ऐसे लोगों में अगर देखा जाए तो लीडरशिप क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। ये अगर इनके पास कुछ लोगों का ग्रुप हो तो उसमें कोई धनु राशि के व्यक्ति हो तो उसमें लीडरशिप क्वालिटी ऐसी होगी कि वो ग्रुप को अपने साथ लेके चलेगा। और महत्वाकांक्षी तो वो होगा तो निश्चित तौर पे आप कहीं ना कहीं लाइफ में पहुंचोगे। अच्छा, धनु राशि वाले कुछ romantic किस्म के भी होते हैं, इनके लाइफ में रोमांस जरूर होता है और ये जरूरी नहीं है कि जिनसे इनका रोमांस हो उनसे ही शादी हो जाए, पर रोमांस इनकी लाइफ में रहता है। हाँ, शादी के बाद अपनी पत्नी का, अपने बच्चों का भी काफ़ी ख्याल रखते हैं और काफ़ी परिवार में सुख शांति रहती है। इनके पुत्र संतान जरूर होती है, जनरली पहली संतान इनके पुत्री होती है। और जहाँ तक हम धनु राशि की महिलाओं के बारे में बात करें तो धनु राशि की महिलाएं कुछ स्वतंत्र रहना चाहती हैं। वो अगर जॉब करेंगी या कुछ करेंगी तो उनको लगेगा कि मेरा एक घर का दायरा है, मेरा घर है, एक स्टेटस है, मैं जहाँ रहती हूँ, मेरा पहनना ओढ़ना, मेरा घूमना फिरना, क्योंकि ये धनु राशि के ज़्यादा घूमने फिरने के बड़े शौकीन होते हैं। आपको जब देखो यात्राएं करते मिलेंगे और मौका अच्छा और पैसे की स्थिति अच्छी हो तो आपको ये विदेश यात्राएं करते हुए मिलेंगे। और इनके महत्वाकांक्षा होने के साथ साथ इनके खर्चे भी थोड़े रईसों वाले हैं। खर्चे इस तरीके से मिलेंगे कि आपको इनको गाड़ी बड़ी मिलेगी, मकान बहुत बढ़िया मिलेगा, सेंटेड कपड़े, सूट वूट, यानी कई बार तो सामने वाला सोचता है कि यार इसके पास तो अच्छा खासा पैसा होगा, ये धनु राशि वालों को देख के लगता है। अब वो कई बार ये स्थिति है कि उनकी ओरिजिनल पोजीशन क्या है ये तो बताना मुश्किल है, पर ओवरऑल इनकी स्थिति भगवान ने कुछ ऐसी दी है कि रहते बड़े हाई फाई ढंग से और स्टेटस को मेंटेन भी करते हैं और बड़े लोगों से इनका मेल जोल भी होता है। यानी समाज के वो लोग हैं जिनसे लोग मिलना पसंद करते हैं और उनसे कांटेक्ट बनाना पसंद करते हैं। बहुत इस मामले में धनु राशि वाले बहुत लकी होते हैं। ऐसे लोग यानी समाज में फ़ौरन मिल जाते हैं किसी से, क्योंकि इनमें ये आदत नहीं है कि गुस्सा हो गए तो गुस्सा होकर बैठ गए, किसी की गांठ बना ली है। हर एक से मिलते हैं, बातचीत करते हैं, पर इनकी लाइफ में कुछ चीज़ें पर्सनल होती हैं। वो चीज़ें पर्सनल इस तरीके से होती हैं, चाहते हैं कि वो पर्सनल चीज़ें किसी को पता ना लगे, वो उसको अपने हिसाब से रखते हैं। धार्मिक हैं, धर्म को भी मानते हैं, धार्मिक यात्राएं भी करते हैं, पर एक निश्चित उस तक। उसके धार्मिक होने के साथ साथ मॉडर्न भी हैं। नई आपको टेक्नोलॉजी रखेगी, सब चीज़ें इनके घर में नहीं मिलेगी, हर चीज़ इनके नहीं मिलेगी, बच्चों को अच्छे स्कूलों में पढ़ाएंगे। ओवरऑल धनु राशि वाले कई भी हाई फाई किस्म के व्यक्ति होते हैं, पर एक बड़ी शांत प्रिय राशि है जो किसी को मन नहीं दुखाती, सबके संग उदार हृदय रह के बात करती है और स्पष्ट वक्ता है। अगर कोई बात गलत नजर आती है तो फ़ौरन कह देती है। पूरी न्याय पसंद राशि है। मैंने कभी किसी धनु राशि वाले को किसी के संग अन्याय करते नहीं देखा। शायद गुरु जैसे शुभ ग्रह का प्रभाव है कि ये सभी के साथ ये जो है एक प्रेम का वातावरण बना के चलते हैं। इस प्रकार धनु राशि वाले जो हैं लाइफ में काफ़ी तरक्की कर सकते हैं और ये हमारे समाज के लिए बपोती हैं, क्योंकि ऐसे लोग ही होते हैं जो समाज में जिनके कारण कॉन्टैक्ट्स बनते हैं, या ऐसे ही लोग होते हैं धनु राशि जिनके कारण जिनमें लीडरशिप क्वालिटी आती है और ये लोग आगे बढ़ते हैं। वैसे देखा जाए तो धनु राशि वाले अपनी लाइफ में काफ़ी सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि इनमें प्रैक्टिकल के सारे गुण हैं और इतने गुण होने के बाद ये निश्चित है कि आदमी जिस फील्ड में जाएगा, क्योंकि अच्छे प्रशासनिक सेवा में भी जा सकते हैं, ये न्याय की सेवा में बैंक वकील वगैरह बन सकते हैं, प्रोफेशनल ऑफिसर बन सकते हैं, ये बिज़नेस के क्षेत्र में भी सफल होते हैं, क्योंकि इनके अपने पार्टनर से बड़े अच्छे मधुर संबंध रहते हैं। या किसी बात पे अड़ते नहीं हैं, अड़ने की आदत नहीं है तो पार्टनरशिप में यानी बिज़नेस भी इनका अच्छा चलता है, यानी पार्टनरशिप में बहुत शानदार चला लेते हैं, क्योंकि अड़ने की आदत बिल्कुल नहीं होती। इस प्रकार धनु राशि का जो जातक है, भगवान ने उसको ऐसी खूबियाँ दी हैं कि वो हर क्षेत्र में अपने को सफल कर पाता है। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त करती हूँ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए कृपया इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।